आज मैं आपको इंडियन स्टाइल मैकरोनी सिखा रही हैं कुछ डिफरेंट ट्विस्ट के साथ आशा करती हूं आपको बहुत पसंद आएगी तो इंग्रीडेंट्स मैं आपको बता देती हूं यह मैंने अध्रक लेसुन पेस्ट लिया है हाफ टी स्पून मोने को सॉल्टेड बिस्कित लिया है 10 पीस सॉल्ट टेस्ट है चीज स्प्रेड लिया है ओल है थ्री टॉमेटोस कट कर लिया है बारी कट कर लिया है वन बिग ऑनियन है जिसको मैंने कट कर लिया है वन बाउल मैकरोनी है चात मसाला है मैकरोनी मैंने 250 ग्रैम चाहें अतना ले सकते हैं उसी के रेष्यों से आप इंग्रिण्स को बढ़ा सकते हैं तो सब पहले मैं इसमें मेकरोणी को बॉल करोंगे गए डंबल वॉ-टर लेके उसमें बॉल करेंगेगे वित जैसा में पहले भी मैगी और उसमें आपको बताते हूं यह सिलो कणके अनोय होगी में श्याही है जाना है कि करिके था में लेती ही होगी है धोड़ इसमें आपको मलंगो सब्सक्दार शल्तियुक्ता है और वन पी स्पून में इसमें ऑईल डालूंगी जैसा मैं पहले भी मैगी और उसमें आपको बता चुकी हूँ और इसको मैं हल्के हाथ से चलाऊंगी ताकि ये तले में ना जिपके थोड़ी देर इसको चलाते रहना है और जब तक सॉफ्ट होगी तक तक हमें से पकाना है ये मैंने ऑईल डाल लिया है वन टेबल स्पून वन एंफ टेबल स्पून इसमें प्याज जाल देंगी बुबारी कतावा प्याज है इसको डाल देंगे और इसको हल्का गुलाबी होन देंगे ज्यादा नहीं दूना है उसको इसमें मैं अगरब का पेस्ट गानूंगी छाफी स्पूल ये और आपको पसंगी है तो आप डाल सकते हैं मैं तो अवाइड कर सकते हैं हल्का पिंक होने कखने को भूई देंगे देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है हल्का पिं अगर आप बच्टों से भी बना रहे हैं और जो हरी मैं शाना पसंग करके ये भी ऑप्शन है और सॉस्थ होने कख हम इसको पकाएंगे अभी इसमें मुद्धी में थोगा सा शॉल बालेंगे मैं चीज प्रेग यूज करूंगी उसमें भी सॉल होता है इसलिए सॉल्क जब तक मसाला भूनता है तब तक हम मैकरोनी चेक कर लेते हैं बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई है आपस में नेशिक की हैं क्योंकि हमने इसमें ओयल डाल दिया था यह आप देख सकते हैं आप इसको ऐसे प्लेट में लेके हलका दबा के देख सकते हैं कि यह सॉफ्ट हो इसको स्ट्रेंड कर लेते हैं यह देखिए हम इसको स्ट्रेंड कर लेंगे एक्सिस वाटर नीचे आ जाएगा और इसके उपर हम थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे ठंडा मतलब नॉमल वाटर देखिए यह आपस में बिलकुल नहीं चिपके हैं ताकि आपस में ना आपनी चैश्टी को खकारा है और इसको हम छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए हलका सा जब तक हमारा मसाला बूंता यह देखिया अच्छे से गल गई है अच्छे से गल गई है यह देखिए अच्छे से टोमैटो गल गया है अगर आपका टोमेटो जैसे जूसी नहीं है तो उसमें फोर अपानी डाल के इसको मैंश होने तक त्यार कर सकते हैं तो एक सॉफ्ट हो गया है अब हम इसमें बॉयल में कर देंगे तो अब इसको अच्छे से मिक्स कर दो यह देखें अच्छे से मिक्स हो गया है अब यह जो हमने मोनेको बिस्किट को क्रश किया था यह मोनेको बिस्किट है 10 पीस इनको क्रश कर लिया था इसको मैंने इसमें डाल दिया है आप अ मैकर्वानी बहुत बेंड बलीया बन जाती है और वह सियुए हो जाती है इसलिए से बिस्किट से बहुत अच्छी बाइंदिंश और रजारता है मैं आपको बताती हूं बहुत इजी है ऐसे बिस्कित का चूरा आपकर करके इसको डाल सकते है नमक मैंने जो टोमैटो में डाला था वही रहने दिया है क्योंकि इसमें बिस्कित में भी नमक है और अब मैं चीज प्रेट डाल रही हूं यह भी सालोटी है यह वन टेबल यह देखे कितने अच्छे से बाइन हो गया है नहीं तो मैकरोनी बिल्कुल अलग दिखती है और वह जो मसाला है वह अलग रह जाता है यह बिल्कुल इन पर कोट हो गया है बहुत तेस्टी लगेंगी बहुत यमी लगेंगी ज़रूर प्राइ कीजेगा मैं अभी इसकी प् मैकरोनी त्यार है तो लीजिए यह मैकरोनी विची स्प्रेड एंड मोनेको बिस्किट त्यार है आप टेस्ट कीजिए ट्राइ कीजिए फिर मुझे जरूर बताईए कि आपकी रेसिपी कैसी बनी मैं आपको बताना चाहती हूं यह देखिए किस तरह से बाइंड है यह मैं आपको डिद वें पर एंड यह आ दो आपके छोड़ मैं आपकी जब खोनी बताईए जब शिएकर बताईए जक्त की एंड खोनी अलबने ट्यार को से इंट चाहतीजिए जह जए हैं दुर्वें जायर का मैं बताईए